ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर्मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल अठारा जून 2022 शनिवार का दिन है आशार माहा के कृष्ण पक्ष की चतूर्थी तिथी है स्रवन नामाक नक्षत्र होगा तथा मकर राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो अद्राखा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू होकर के दस बच के तीस मिनिट तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मंगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। देनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहू के राजा सूरीदेव जो की मिथुन राशी में, वहीं चंद्रमा मकर राशी में, मंगल ग्रह मीन राशी में, बुद्ध ग्रह वरशब राशी में, देव गुरू ब्रहसपती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह वरशब शनिदेव कुम्ब राशी में राहू ग्रह मेश राशी में तथा केतू ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे। शनिदेव कुम्ब राशी में राशी में तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विदियो में व्यतीत होगा। और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। जीवन को सकारात्मक नजरिय से समझने की कोशिश करे। इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बरता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा। बच्चों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है। इसलिए फालतू की गतिविधियों से अपना ध्यान ठाए। किसी नजदी की मित्रे या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं। इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे। और उपाई के रूप में घर से निकलते समये। यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस् सुन राशी की। घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा। तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वातवरन को खुश्णुमा बनाएगा। अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे। युवाओं को आपसी के आपके साथ शेयर कर पाएंगे। और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा। भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा। हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा। उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे। घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी। बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा। घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को समाल कर रखे। ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है। और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग पीला होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा। किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे। कोई आर्थिक परेशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए तत्पर रहेंगे। परन्तु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रीनता परिवार के लोगों के लिए परेशानी का कारण बन सकती है। इसलिए अपने व्यभार वविचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाइची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेश योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिकत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हु अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्तिके विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है उपाई के रूप में भर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खाकर न दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फाइदेवन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाबदायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में चिर् करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक जह सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भागवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागि आपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे पर परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिन्ता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गति विदियों से जोड़े मित्र आपके लिए भाठ पूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगात कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गति विधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुँचा सकता है बच्चों की गति विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदिया भगवान विष्णु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डेंड शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गति विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्तु के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इसाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशखबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में छट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद